CPU के power button में ना power आ रही है ना CPU start हो रहा है कुछ भी नहीं हो रहा है तो ऐसे condition में क्या करना चाहिए monitor के उपर कुछ भी नहीं दिखाए दे रहा है कुछ भी नहीं के आपके computer में यह error आ सकते हैं तो ऐसे कौन-कौन से condition से और उसका क्या-क्या solution से यह मैं आपको इस वीडियो में बताने हो लाओ तो अगर आप इंट्रेस्ट उड़त वीडियो एंड तक देखिएगा मैं सतीश complete technology channel पर आप सबका स्वागत करता हूँ शुरू करते हैं इंट्रेस्टिंग टॉपिक कंडिशन नंबर वन कंडिशन नंबर वन यह है कि आपने आपके CPU का बटन प्रेस कर दिया और वहां पे कुछ भी नहीं दिखा दिया मतलब CPU के power button में ना power आ रही है ना CPU start हो रहा है कुछ भी नहीं हो रहा है तो ऐसे condition में क्या करना चाहिए ऐसे condition में सबसे पहले आपके computer में power आ रहा है की नहीं आ रहा है यह चेक करना चाहिए यानि कि आपको power cable चेक करना चाहिए जो आपके SNPS को लगा हुआ है सबसे पहले power cable test कीजिए, power cable test करने के लिए आपके पास tester होना चाहिए, tester की मदद से आप check कर सकते कि उसमें power आ रहा है कि नहीं आ रहा है, power cable आपने check किया, अगर आपके पास tester नहीं तो multimeter होना चाहिए, multimeter कुछ इस तरह दिखता है, screen के उपर मैं दिखाता हूँ, और मैंने hardware के पूरे के पूरे टुट्रियल में multimeter का use भी बताया है, तो multimeter से आप check कर सकते power cable को, power cable आपने check कर लिया, power cable proper है, अब आपको check करना क्या चाहिए, पहले तो आपने power check कर लिया, power आ रहा है कि नहीं आ रहा है, SMPS के अंदर, आप SMPS वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, यह आपको check करना चाहिए, तब ही आपको solution पता चल जाएगा इसका दीरी दीर, तो अभी आप SMPS चेक कर रहे हो, तो SMPS चेक करते समय आपको green और black wire shot कर नहीं होती है, यह मैंने और वीडियो बना है, इसकी उपर, उपर आई बटन में लिंक देता हूँ, डीटेल वीडियो बना है कि भई SMPS चल रहा है कि नहीं चल रहा है, वो कैसे आप चेक कर सकते हैं आपकी कंप्यूटर में, पावर सप्लाइ, जिसे आप बोलते हैं कंप्यूटर का, तो बेसिकली उसे आपको चेक करना है, और वो चेक होने के बाद उसमें भी पावर आ रहा है, तो उसके बाद नीचे आपको मदर बोड में जो SMPS का ATX पावर केबल लगता है, वहाँ पर जाना चाहिए, मतलब आपको step by step में flow बता रहा हूँ, troubleshooting का, याद रखिए, जब कभी भी आप computer खुद से repair करना चाहते हैं, तो ये troubleshooting step आपको हमेशे आद रखना है, क्यूंकि generally हम क्या करते हैं, directly CPU खोल देते हैं, CPU खोल लेकी ज़रूद नहीं रहती है, पावर बटन प्रेस करने के बाद light नहीं आ रही है, तो पहले power cable चेक करो, फिर SMPs, बाद में CPU खोलो और SMPs चेक करो, SMPs में power आ रही है, power cable प्रॉपर SMPs में power आ रही है, अब आपको जाना है motherboard के बढ़र, जहां पर आपका ATX pin लगता है, जो SMPs से power आता है, वो motherboard पे जहां पे लगता है, उसे निकाल कर आपको लगाना चीए, और इसके बाद भी, अगर यहां पे इसमें problem टरबल शुट नहीं हुआ, तो आपको फिर motherboard चीप लेवल वाले के पास देना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे power इन नहीं हो रहा है, याने कि वहां पे कुछ तो chip लेवल का problem है, पहला solution मैंने आपको बदा दिया, कि बाई CPU का button प्रेस करने के बाद पावर नहीं आया, तो क्या करना चाहिए, condition 2 की तरब बढ़ते हैं, अब condition 2 में आपने CPU का button स्टार्ट कर दिया, उस टाइम पे वहां पे light लग गई, CPU के अंदर fan है, वो भी घूमने लग गया, और SMPs का fan भी घूम रहा है, तो अभी इसका मतलब यह है कि आपका CPU तो स्टार्ट हो रहा है, लेकिन स्क्रीन की उपर कुछ भी discipline नहीं आ रहा है, monitor की उपर कुछ भी नहीं दिखाए दे रहा है, कुछ भी नहीं, तो ऐसे case में सबसे पहले आपको चेक करना क्या चाहिए, आपको अपका computer खोलना चाहिए, और उसमें RAM आपको निकालना है, RAM को निकालना है, उसे clean करना है, eraser से, RAM को eraser से clean करने के उपर भी video बना है, मैंने इसके उपर अलएड़ी separate video बना है, जो कि आपको सारी link मैं description में दे दूँगा, आप एक एक करके उन्हें देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको इस video में overall idea दे रहा हूँ, कि करना क्या चाहिए, क्योंकि बहुत सरी लोग confused रहते कि करना क्या है, troubleshooting कैसे करना है, हमने hardware तो जान लिया, हमने hardware course भी सीख लिया सती सर से, अगर अभी तक अपने मेरा course नहीं देखा है hardware का, तो description में लिंक देता हूँ, hardware course की भी वो देख लेना, देख लेना मतलब वो course actually paid है, लेकिन certificate के साथ वो course आपके लिए available है, description में आप चेक कर सकते है, premium course और काफी advanced level का course है, hardware का, तो फिलाल तो मैं आपको बता रहा था कि, second troubleshoot क्या है, अगर आपने power button प्रेस किया, light भी on होगी, लेकिन display नहीं आ रहा है, तो उस case में आपको RAM clean करना है, RAM eraser से proper clean करना है, जो उसके golden points रहते है, उसके वाद RAM लगा कि देखना है, दुबारा अगर display आ गए तो well and good, नहीं आया, तो RAM के बाद आपको जाना है, CPU और motherboard की तरफ, तो आपको CPU detach करना है, निकालना है, CPU कैसे निकालना है, वीडियो मैंने अल्रेडी बनाया, description में एक link उसका छोड़ देता हूँ, तो CPU निकालना है, CPU निकालने के बाद CPU थोड़ा सा heat sink वगएरा solution लगा कि वापीस उसे attach कर देना है, और इसके बाद भी display नहीं आ रहा है, आप condition 3 की तरफ बढ़ते हैं, अब तीसरा condition में आपको बता हूँ, कि CPU का बटन आपने फिर से प्रेस किया, और इस बार CPU के अंदर से आवाज आ रही, बीप, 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 ऐसी आवाज आएगी, और कोई आवाज नहीं आती CPU से, बता रहा हो, तो ऐसी आवाज बार-बार आ रहे हैं, तो आपको समझ जाना है कि एक इश्यू है, वो है RAM का इश्यू, तो आपको RAM को निकालना है, क्लीन करना है, लगाना है, और फिर से बीप, वैसे आ रहा है, तो RAM हटा देना है, दूसरी RAM लगा कि देखना है, मतलब सेम DDR2 है तो DDR2, DDR3 है तो DDR3, रहाम के उपर लिखा रहता है, वो RAM आपको दुबारा वैसे, दूसरी RAM लगा कि चेक करना है, ये RAM का ट्रबल शूटिंग है, ये कंडिशन आपको याद रखना है, तो तीसरी कंडिशन क्लियर, अब चौथी कंडिशन की तरब बढ़ते हैं, अब चौथी कंडिशन जो कि मेरे एक स्टूटन ने भी मेरे साथ शेयर की थी, मैं आपको वीडियो भी दिखाना चाहूंगा, इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि उनके मॉनिटर पे यहां पे बस BIOS का जो है रीडिंग आ रहा है, आगे Windows लोड नहीं हो रहा है, CPU स्टार्ट हो रहा है, मॉनिटर पे कुछ ब्लैक स्क्रीन पे कुछ टेक्स दिखाई दे रहा है, और आगे Windows नहीं लोड हो रहा है, desktop नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, तो ऐसे केस में क्या solution होगा, ऐसे केस में ना आपको RAM क्लीन करना है, RAM को हाथी नहीं लगाना है, ना आपको CPU को क्लीन करना है, ना motherboard को निकालना है, कुछ नहीं करना है, अगर Windows फिर भी लोड नहीं हो रहा है, तो समझ जाना कि ये केबल प्रॉपर लगी हुई है, ये केबल प्रॉपर लगी हुए, प्रॉबलम कहाँ पे, केबल में नहीं है, केबल में नहीं प्रॉबलम तो किस में हो सकता है, हाट डिस के अंदर जो Windows इंस्टॉल है, उसमें प्रॉफलम में, आपको Windows को रिंस्टॉल करना पड़ेगा, Windows की फाइल करप्ट हो गई रहेगी, Windows अगर करप्ट है, तो आपके कंप्योटर में डिस्प्ले तो आएगा, आपके मॉनिटर पे डॉस की स्क्रीन दिखाए देगी, ब्लैक स्क्रीन पे वाइट टेक्स्ट आएगे, उसे हम डॉस का जो लोडिंग रहता ना, पहले BIOS लोडिंग बोलते हैं बिसिकली, तो BIOS लोडिंग होगा, लेकिन BIOS के आगे Windows नहीं आएगा, और Windows इसलिए नहीं आ रहा है, क्योंकि वो करफ्ट हो चुका रहेगा, या फिर hard disk की पेन लूज होई रहेगी, तो ये दो ही चीज़े है, ये दो ही solution आपको याद रखने हैं, और इसकी तरफ ही बढ़ना है, तो आप RAM बदलोगे, फिर motherboard क्लीन करोगे, ये सब चीज़े करनी नहीं है, क्योंकि सब कुछ चालू है, motherboard CPU चालू है, आपका CPU अन हो रहा है, इसलिए तो display आ रहा है, RAM भी चालू है, इसलिए तो display आ रहा है, motherboard चालू है, इसलिए तो display आ रहा है, याद रखिए ये चीज, hard disk की तरफ जाना है, और windows को आपको रिंस्टॉल करना पड़ेगा, ये दो मैंने solutions बता है, आप बढ़ते हैं, पाच्वे condition की तरफ, अब पाच्वे condition ऐसे, कि आपने CPU स्टार्ट किया, सब कुछ स्टार्ट हो गया, windows भी लोड हो गया, वो ज्यादा हीट हो रहा है, उसका जो हीट सिंक लगा हुआ रहता है, यानि कि हीट सिंक का एक नीचे मटरेल रहता है, और उपर फैन लगा रहता है, तो वो जो हीट सिंक है, वो प्रॉपरली CPU के साथ एटेच नहीं है, अगर वो एटेच होते हीट वो खीच लेगा, मतलब CPU की जो हीट है वो खीच लेगा, और फैन से वो कूल कर देगा उसे, लेकिन वो प्रॉपर एटेच नहीं होता है, या हीट सिंक सोलूशन जो होता है, वो प्रॉपरली उसके उपर लगा हुआ नहीं है, तो वो आपको लगाना है, cpu को प्रॉपर टाइट पैक कर देना है अंधर, CPU के उअट लोग भी डिले हो सकते हैं, तो उसकेस में क्या होता है, cpu गरम होता है और एक मिनिट के बाद बंद होता है, तो अगर आपका cpu एक मिनिट के बाद बंद हो रहा है, तो यह आपको चीज करनी पड़ेगी, याद रखिए, करना क्या है, CPU के उपर जो लगा हुआ फैन है, या फिर हीट श्रिंग है, वो प्रॉपरली लगा हुआ रहना चाहिए, Condition No. 5 के बाद, Condition No. 6 के तरफ बढ़ते हैं, Condition No. 6 में ऐसा है कि आपने CPU स्टार्ट किया, लेकिन स्टार्टिंग के लिए 5 से 6 मिनिट लग रहा है, Windows लोड होने के लिए, डेक्स्टॉप के आइकॉंस आने के लिए 5 से 6 मिनिट, आप तंग होगे यार कब चलो होगा, तो ऐसे केस में problem कहाँ पे, problem है operating system में, जो system file है, operating system की files वो properly load नहीं हो रही है, इसका reason ही होता है कि आपने उसे बहुत सरा काम दे दिया है, बहुत सरी खिचड़ी कर दिया उसमें, system drive में, तो आपको ऐसे केस में windows को reinstall करना ही आच्छा रहेगा, reinstall करेंगे तो पता है न क्या होगा, reinstall करेंगे तो सारी system file properly arrange हो जाती है, लेकिन reinstall करते समय आपको आपके जो license version के software से उसके license की अलग सा होनी चाहिए, आपके बस निकाल के रखनी है और उसके बाद आप उसे reinstall कीजिए, हाडवर वाले के पास reinstall करोगे तो hardly और पास चेसुर रुपए लिता है, लेकिन अगर मेरा tutorial सीख के install करोगे तो प्री में हो जाएगा, आप जितनी बार चाहिए उतनी बार कर सकते है, और मेरा course ही हाडवेर का लगबग पास चेसुर रुपए में आ जाता है, जो हाडवेर सात्वी नंबर केस में everything इस हो गए, लेकिन monitor का जो है na color बदल रहा है, जैसे मैं आप आप पे दिखा रहो आपको कि यार ये monitor का color यहाँ पे बदल रहा है, इसका खारण ही होता है कि आपका जो VZE Cable वो damage है, कई ना कई पे problematic है वो, बाकि CPU में कुछ प्रोब्लम नहीं, बह पर color बदल रहा है, तो आपको बदलना होगा क्या VZA cable, राइट, या फिर HDMI cable रहेगा, तो HDMI cable में ऐसे issues नहीं आते, मेरे office में जो HDMI CPUs उसमें नहीं है, लेकिन VZA पुराना monitor है, तो उसमें ये issue आ रहा है तो मैंने आपको दिखा दिया, ऐसा issue अगर आपके साथ है, तो ये चीज़ कर लो Condition No.8 की तरफ बढ़ते हैं आपके Laptop से Beep Sound आ रहा है, Laptop स्टार्ट करते ही या फिर Laptop स्टार्ट हो गया और अभी दिखा ही दे रहा है कि कोई Keyboard की एक Key Press Long Press है, वो Press हो रही है हो रही है, हो रही है तो इसका मतलब यह है कि आपको Laptop का Keyboard बदलना है, जो Keypad है बेसिकली Laptop का, उसमें Moisture आ गया है, याद रखिए अगर उसमें Moisture आता है, तो आपको ऐसे के इसमें Laptop का Keypad बदलना होता है, देखिए अगर आप Branded Keypad लेते हो, तो 1200 से लेकर 2000 के बीच में, या 2000-2500 के बीच में आ जाता है, Branded Keypad, वही Company का, वही Brand का, लेकिन Market से अगर आप लोग है, तो 600-700 रुपए में भी Keypad पूरा Replace होके मिल जाता है, अगर आप अपने Laptop का Keypad बदलना चाहते हैं, और ऐसा नहीं करना चाहते हैं, तो आप उस Keypad को Detach कर सकते हैं, Laptop की Keypad को और Detach करके दूसरा USB Keyboard लगा सकते हैं, आपकी मर्जी 300 रुपए में USB Keyboard भी मिल जाता है So, ये थी Case No.8 अब 89 की तरह अब इस Case में मैं आपको बता हूँ कि CPU में आपने LAN Card में LAN Cable लगा दिया, जैसे कि मैं स्क्रीन के उपर दिखा रहा हूँ, LAN Cable अपने यहां पर लगा दिया, लेकिन फिर भी Computer में Internet Connect नहीं हो रहा है आपको ये Cross Sign दिखा रहा है, इस तरह का जैसे मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, तो इसका मतलब यह है कि आपके Computer में Network Driver इंस्टॉल नहीं है आपको Network Driver इंस्टॉल करने पढ़ेंगे Network Driver इंस्टॉल करने के लिए आप Simply Google पर जा सकते हैं और सर्च कर सकते हैं Network Driver उससे आपको Reality के Network Driver मिलते हैं बहुत सारे Network Driver रहते हैं, वो आपके Motherboard को जो support होंगे वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर Motherboard जब आपने खरीदा है Computer जब खरीदा, तो उसके साथ एक Driver की CD मिलती है, उसे आप रिंस्टॉल कर सकते हैं, तब जाकि वो LAN केबल लगाने से फाइदा होगा, याद रखिए इसलिए मैंने आपके साथ शेयर कर दिया Condition No.10, यह बहुत ही Simple condition है, आपने CPU का बटन स्टार्ट कर दिया और CPU के अंदर से noise आ रहे है तो यह noise कुछ और नहीं है अंदर drill machine नहीं चल रहा है, अंदर जो fan है उसके अंदर आपके Motherboard या power supply जिसकी भी है Cable कई ना कई पर touch है याद रखिए, वो cable touch है, इसलिए fan से आवाज आ रहा है या बहुत सरी बार वहाँ पर dust रहता है या fan प्रॉपर काम नहीं करता है fan कभी कभी पुरा नहीं होता है, तो dust की वज़े से वो खराब हो जाता है, तो ऐसे case में वो fan से आवाज आती है, तो आपको बस वो fan को replace करना है, 300-400 रुपर में CPU की उपर का fan आ जाता है मैंने price बता दी ये आपको बस अभी आपको बदलना है, तब आप बदलिये ये थी condition number 10 तो ये तो मैंने conditions और solution बता दिये दोस्तों लेकिन एक important tips भी मैं साथ में आपको बताना चाहूंगा गर्मी के दिनों में, अगर आपके घर में AC नहीं है, आपके office में AC नहीं है तो गर्मी के दिनों में आप जो भी laptop या computer यूज कर रहे हो, computer यूज कर रहे हो तो अगर आपका गरम होता है तो उस case में आप cooling pad भी खरीद सकते है जैसी कि मैं दिखा रहा हूँ मेरे office में जो भी laptop जितने भी laptop उन सभी के लिए मैंने cooling pad लिया है, जो यहां पर आपको screen के उपर दिखाए दे रहा है और यह USB के साथ connect होता है, simple USB लगा दोगे, वो cool करता रहता है नीचे से राइट और यह बहुत ही बहतर ही नहीं है, अगर आप इसे लेना चाहते हो तो description में मैं Amazon की link आपके लिए छोड़ दे तो आप पकड़ लेना, मतलब आप वहां से ले लेना मुझे भी थोड़ा सा commission मिल जाएगा, okay, extra cost तो आपको लगने वाली नहीं है लेकिन अगर आप खरीदना चाहते है, laptop के लिए cooling pad तो आप ज़रूर ले सकते है फिलाल तो यह मैंने tips आपको सारी बता दिए, सारी चीज़े मैंने को बता दिए यह कि कौन कौन से condition में क्या क्या आपको solution रहने वाला है, वीडियो को like share और comment कर लेना साथी में मेरे computer courses की link description में दीए, अगर आपको मेरा teaching trial पसंद है जो भी पढ़ा और आपको समझ में आता है तो ज़रू check किजिए मेरे courses साथी में मेरे जितने भी चैनले learn more, real tutorial, excel tutorial, सबकी link description में, check करना, अपना खयाल रखना, सीखते रहना, सीखाते रहना, आखिर में bye bye कहूंगा